साईबर ने अंगत को देख लिया है सीरत को प्रपोस करते हुई लेकिन साईबर ये बात नहीं जानती है कि अंगत तो सीरत को साईबर समझ कर ही प्रपोस कर रहा था और यहीं पर साईबर के खोखले उसूल सामने आते हैं जब तीन बार अंगद ने उसको मौके दिये हैं और उसको ये साबित करने का मौका दिया है कि वो अंगद को धोका नहीं दे रही है तीनों बार ऐसा हुआ है जब सारे सबूद यहां तक कि खुद साइबा अपने मूँ से अंगत को ये बात का सबूद दे रही थी कि वो अंगत को धोका दे रही है फिर भी अंगद ने उसको बार बार मौके दिये लेकिन साइबा एक बार भी अंगद को ना मौका देने के लिए तयार है ना बात करने के लिए तयार है बलकि साइबा मेडम तो सीधे फैसले पर उतरने के लिए तयार है अंगद और साहिबा की शादी के वक तो अंगद साहिबा से नफरत करता था फिर भी उसने साहिबा को एक मौका दिया अपनी सचाई साबित करने के लिए दोसरी बार जिब कियारा की प्रेगनेंसी को अपने मूhst साहिबा ने बताया कि वह प्रेगनेंट है उस समय तो कोई भी पती यही सोचेगा कि उसकी बीवी उसे धोका दे रही है लेकिन तब भी अंगद ने साइबा को एक और मौका दिया खुद को साबित करने के लिए तीसरी बार साइबा के नाम का वीडियो हर जगे सर्कुलेट होता दिख रहा था जिसमें साइबा की सकल भी दिखाई दिये रही थी फिर भी अंगद उसको ना छोड़ कर गया और ना ही उसने उसे घर से निकाला ना ही तलाक के पेपर साइन किये लेकिन साइबा मैडम के ऊपर एक बार ऐसी आफ़त आन पड़ी जहां उनको ऐसा कुछ देखने को मिला जिससे उन्हें ये देखने में लग रहा है कि अंगद ने उन्हें धोका दिया है लेकिन इस वक्त मैडम ये भूल गई कि आखों देखा हर बार सच नहीं होता अपनी हर बार पे तीनों बारों ने अंगद से यही कहा कि हर बार आखों का देखा सही नहीं होता गलत भी हो सकता है लेकिन इस वक्त साइबा को ये नहीं लग रहा है कि उसे एक बार अंगद से बात करनी चाहिए कम्युनिकेट करना चाहिए आप कभी तो आखो देखा गलत हो सकता है लेकिन साइबा तो साइबा है अपने आपको सचाई की देवी मानते हुए वो घर वालों का सम्मान शुकरा के घर से जाने का एलान कर देख काश सीरियल में एक ऐसा ट्रैक आए कि जब साइबा के सामने सचाई आए तो अंगद उसको वो तीन इंसिडेंट भी याद दिला है जब साइबा अपने मूँ से अपनी प्रेगनेंसी का सच बयान कर रही थी जब साइबा का वीडियो इंटरनेट पे वाइरल था तब भी अं एक बार भी ऐसा नहीं कर पाई तो यह देखकर तो हम लोग कह सकते हैं कि प्यार के खेल में अंगद जहां पास है वहीं साइबा बुरी तरीके से फेल हो चुकी है